पत्तिस नवंबर को जहाँ एक तरह पूरे देश के लोग अयुद्या पर नजर गढ़ाई बैटे होंगे तो वहीं शिप सेना भी अपनी ताकत का एसास कराने से पीछे नहीं अटेगी यहाँ पर शिप सेना के रास्तिय अध्यक्ष उद्धव ठाकरे पहुच रहे हैं उनके आने की संभावनाओं को देखते हुए तमाम संख्या में लोगों के वहाँ पहुचने की आवस्चक्ता मैसूस हो रही है इसी क्रम में अखिलवारतिय प्रदान संगेठन के राश्तिय महासचिप भी आयोध्या पहुचेंगे और बड़ी संख्या में प्रदानों को वहाँ ले जाने की बात भी उन्होंने कही है अब देखना ये है कि शिप सेना के लोग कितनी बड़ी संख्या में बहाँ पहुचेंगे लेकिन एक बात साफ हो जाती है कि कहीं न कहीं राम मंदिर को लेकर शिप सेना अब काफी गंभीड दिखाई दे रही है और उनका नारा भी है कि अगर मंदिर नहीं बनेगा तो सरक बनेगी मामला 2019 के चुनाव का है 2019 का चुनाव अब नजदी का चुका है जिसको देखते हुए भारतिय जंता पार्टी को घेरने के लिए तमाम पार्टीयां आगे आनी शुरू हो गई है